बढ़ती गर्मी में Hair Fall बढ़ रहा है, Dandruff की परेशानी हो रही है वो अलग, स्कैल्प पे खुजली जाती ही नहीं है, इतनी सारी हेयर Problems, बट एक है सॉल्यूशन। आप कोई एडवर्टाइजमेंट नहीं देख रहे हैं फ्रेंड्स, हम नेचुरल चीजों का यूज करके इन सारी हेयर Problems को फिक्स कर सकते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक अमेजिंग से hair mask के बारे में, जो आपके Hair Fall की प्रॉब्लम को फिक्स करेगा, आपके Dandruff की प्रॉब्लम को दूर करेगा और अगर आपको स्कैल्प पे खुजली की परेशानी है तो उसे भी दूर करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और फ्रेंड्स, I am sure आपको कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगी। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप चाहते हैं इस समर सीजन आपका Hair Fall कम हो, आपके स्कैल्प पे खुजली ना हो, तो आप वीक में एक बार नेचुरल hair mask का जरूर यूज करें। तो चलिए देख लेते हैं कि आज के hair mask के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले हमें चाहिए फ्रेंड्स नीम की पत्तियां। जी हाँ, वही कड़वे कड़वे Neem ke patte जो बहुत कड़वे होते हैं, बहुत कड़वे होते हैं ना, बहुत कड़वे होते हैं। ये जो कड़वे कड़वे Neem ke patte हैं ये आपकी स्किन के लिए, बालों के लिए गजब का काम करती हैं। अगर आपके घर के आसपास नीम का पेड़ है ना फ्रेंड्स, तो समझ लीजिए हम बहुत लकी हैं जो हमारे पास नीम का पेड़ है, क्योंकि नीम की पत्तियों से फ्रेंड्स आप अपनी स्किन के लिए, बालों के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। नीम की पत्तियां स्किन के लिए, बालों के लिए गजब का काम करती हैं। तो अब टाइम मत वेस्ट कीजिए, जल्दी से जाइए Neem ke patte ले आइए। Neem ke patte ले लिए, ठीक है। फिर उसके बाद आपको दूसरी चीज जो चाहिए वो है करी पत्ते। तो करी पत्ते और Neem ke patte आप अपनी हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग ले लें, जितना आपका पेस्ट बन जाए उस हिसाब से ले लें। तो मैंने यहाँ पे एक एक बोल नीम के, एक बोल नीम के और एक बोल करी लीव्स ले लिए हैं। फिर आपको इन्हें प्रॉपरली वॉश करना है, इन्हें वॉश अच्छे से करना है फ्रेंड्स। क्या होता है ना, पेड़ पे, अ, पत्तों पे ना मकड़ी का जाला लगा होता है, तो ये क्या होगा अगर आप इन्हें प्रॉपरली वॉश नहीं करेंगे तो इनसे ना आपको स्कैल्प इन्फेक्शन हो सकता है। फिर आप कहेंगे हमें तो पहले ही इतनी सारी Problems हो रही थी, ये hair mask बताया, ये ट्राई किया तो अब ये हो गया। तो आपको क्या करना है, कोई फ्रेंड्स फूल पत्ते यूज कर रहे हैं अपने बालों के लिए, आप उनको प्रॉपरली वॉश कर लें जिससे कि आपको कोई स्कैल्प इन्फेक्शन ना हो। तो प्रॉपरली वॉश कर लिया है अब आपने, अब आपको क्या करना है, इन्हें ऐड कर दीजिए ब्लेंडर में। ब्लेंडर में ऐड करने के बाद आप इसमें कर्ड ऐड कर दीजिए। कर्ड भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छे से वर्क करती है, हमारे स्कैल्प को मॉइस्चराइज करती है, उसे हाइड्रेट रखती है, डीप क्लीन भी करती है स्कैल्प को। तो आप कर्ड ऐड कर दीजिए और फिर आप इसको अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। बहुत फाइन सा पेस्ट बन जाएगा, तो फिर आप इसको ग्राइंड कर लीजिए। अब इस पेस्ट को रख दीजिए, पहले अपने बालों को डिटेंगल कर लीजिए अच्छे से और फिर इस पेस्ट को अपने सारे स्कैल्प पे, टिप्स पे अप्लाई कर लीजिए।
हो गया। 45 मिनट्स के लिए वेट करना है आप, और फिर आप जो भी शैम्पू यूज करते हो उस शैम्पू का यूज करके हेयर वॉश कर लो। हेयर मास्क में फ्रेंड्स हमने जो नीम के पत्ते यूज किए हैं वो काफी हेल्पफुल है आपके बालों के लिए। नीम के पत्तों में friends anti fungal, anti bacterial properties होती हैं जो स्कैल्प को डीप क्लीन करती हैं, साथ ही वो Dandruff और Hair Fall को दूर करने में भी काफी हेल्पफुल है। करी लीव्स में friends vitamin B, C, antioxidants, beta carotene जैसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो hair growth के लिए, हेयर लॉस के लिए बेस्ट है, बहुत अच्छे से वर्क करते हैं वो। तो करी लीव्स को तो मैं क्या ही बताऊं, गजब है आपके बालों के लिए। तो आप भी इस समर सीजन इस नीम एंड करी लीव्स के हेयर मास्क को यूज करके बालों की इन सारी Problems को बाय बाय बोल सकते हैं। और फ्रेंड्स आप इस हेयर मास्क को जरूर ट्राई करें और आपके जो रिजल्ट्स हैं उन्हें कमेंट्स में शेयर करें, जिससे कि मुझे भी पता चले फ्रेंड्स कि आपको ये रेमेडीज हेल्प कर रही हैं या नहीं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में।